अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, Rahbar Group Of Institutions में आप सभी का खैर मकदम है। आज हम सेकेंड क्लास का सबक नंबर दो उर्दू मजमून से मेरा बदन, इस सबक को हम पढ़ेंगे। सबक को शुरू करने से पहले आप सभी से मुअद्दबाना गुजारिश है कि आप हमारे RahbarChannel को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ठीक है, अब हम सबक शुरू करते हैं। सबक का नाम है मेरा बदन। खुदा ने मुझे एक अच्छा सा बदन दिया है। मेरे बदन के कई हिस्से हैं, आँख, कान, नाक, मुंह, हाथ, पैर, हर हिस्सा बड़े काम का है। प्यारे बच्चों, आप सभी को पता है कि हमें अल्लाह पाक ने बनाया है और अल्लाह ताला ने हमें एक बहुत ही अच्छा और एक बहुत ही नेमत वाली चीज़ हमें दी है, बदन, जिस्म। बदन यानी जिस्म, हमारा जिस्म। अब हमारे बदन के कई हिस्से हैं। अब हमारे बदन में कई हिस्से हैं, मतलब हमारे हम हमें अल्लाह ताला ने आँख, कान, नाक, मुंह, हाथ, पैर, ये सारी चीज़ें हमें अल्लाह ताला ने दी है और ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है हमारे लिए। हर हिस्सा बड़े काम का है। हमारे जिस्म का, हमारे बदन का हर हिस्सा जो है बहुत काम का है। अल्लाह ने मुझे दो आंखें दी हैं। मैं अपनी आंखों से हर चीज़ देखता हूँ। मैं अपनी आंखों को हर वक्त साफ रखता हूँ, है ना। अल्लाह ताला ने हमें कितनी आंखें दी है? दो आंखें दी है। प्यारे बच्चों, क्या आपने कभी किसी नाबीना शख्स को देखा है? नाबीना यानी जिसकी आंखें नहीं हैं, जो अंधा है, जो कुछ नहीं देख सकता। जब हम किसी नाबीना शख्स को देखते हैं ना, तो हमें एहसास होता है कि अल्लाह पाक ने हमें कितनी अच्छी नेमत दी है और हमें अल्लाह का कितना शुक्र अदा करना चाहिए। हम जितनी भी बार अल्लाह का शुक्र अदा करें वो कम है। आपको पता है, जो लोग नहीं देख सकते उन्हें दिन भी अंधेरा नज़र आता है और रात में भी अंधेरा ही अंधेरा, वो दुनिया की कोई चीज़ नहीं देख सकते। तो क्या हमें अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करना चाहिए कि अल्लाह पाक ने हमें इतनी अच्छी नेमत से नवाजा है, है ना। हमें दो आंखें दी है।
अब आँखों से कौन सा काम होता है? देखने का काम होता है, है ना? आप सभी को पता है। मैं अपनी आँखों से हर चीज़ देखता हूँ। मैं अपनी आँखों को हर वक्त साफ़ रखता हूँ। जब अल्लाह ताला ने हमें इतनी अच्छी नेमत से नवाजा है तो हमारा क्या काम है कि हमें अपनी आँखों को क्या करना है? साफ़ सुथरा रखना है। साफ़ रखना है मतलब आँखों को सफाई के साथ में रखना है। हमारी आँखों को हमें बार बार साफ़ करना है, पानी से धोना है। सुबह उठने के बाद हमें अपनी चेहरे को साफ़ करना है और आँखों को भी ठंडे पानी से धोना है। ठीक है। अल्लाह ने मुझे दो कान दिए हैं, मैं अपने कानों से सुनता हूँ। पता है आपको कानों से कौन सा काम होता है? सुनने का काम होता है, है ना? सभी को पता है। और हम सभी के पास कितने कान हैं? दो कान हैं। चोरी छुपे दूसरों की बातें नहीं सुनना। पता है आपको, जब दो लोग आपस में बात करते हैं तो हमें कभी भी चोरी छुपे उनकी बातें नहीं सुनना चाहिए। बहुत बुरी आदत है ये। जब दो लोग अगर बात करते हैं और हम चोरी से खड़े होकर उनकी बातें सुनते हैं, ये बहुत ही गंदी आदत है। हमें कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं अपने कानों को हमेशा मैल कुचैल से साफ़ रखता हूँ। अब अल्लाह पाक ने हमें कानों जैसी नेमत दी है तो हमें उसकी सफाई का पूरा ख्याल रखना चाहिए। नहाने के बाद हमें अपने कानों को अच्छी तरीके से कॉटन से, कपास से साफ़ करना चाहिए। तीसरी है नाक। ये मेरी नाक है, मैं नाक से सांस लेता हूँ। नाक से कौन सा काम होता है? सांस लेने का। पता है आपको, नाक हमारी जो है वो बहुत ज़रूरी है। अगर हम सांस नहीं लेंगे तो हम ज़िंदा ही नहीं रहेंगे, है ना? इसलिए नाक जो है अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। और नाक से क्या काम होता है? सूंघने का काम होता है। खुशबू और बदबू में फ़र्क महसूस कर सकते हैं। हम नाक से खुशबू और बदबू का एहसास कर सकते हैं। मैं अपनी नाक को साफ रखता हूँ। चौथा है, ये मेरा मुंह है। मुंह, अल्लाह ताला ने हमें मुंह दिया है। मुंह में कौन कौन सी चीज़ें हैं? मुंह में हमारे होंठ आते हैं, हमारे दांत आते हैं, हमारी ज़ुबान आती है, है ना? इतनी सारी चीज़ें ये मुंह के अंदर सब, और हर चीज़, हर हर उज़ू हमारा काम का है। मुंह में ज़बान है। मैं अपनी ज़बान से सच बोलता हूँ। अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत ज़बान है। आपने गूंगे लोगों को कभी देखा है? कितने बेबस, कितने मजबूर नज़र आते हैं वो लोग जो बोल नहीं पाते। क्या उन्हें देखकर हम लोगों को एहसास नहीं होता कि ये अल्लाह ताला की कितनी अच्छी नेमत हमारे पास है? हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह पाक ने हमें ज़ुबान दी है, लेकिन ज़ुबान का सही इस्तेमाल करना चाहिए। ज़ुबान से हमेशा सच बोलना चाहिए, किसी को गाली नहीं देना चाहिए। मेरे मुंह में दांत भी है, है ना? ज़ुबान के साथ साथ मुंह में क्या है? दांत है। है सभी के दांत? आप सभी को दांत है ना? हाँ। मैं अपने दांतों से चबाकर खाता हूँ। आपने देखा, जो लोग बहुत ज़ईफ़ हो जाते हैं, जो बहुत बूढ़े हो जाते हैं, उनके दांत गिर जाते हैं, तो उन्हें खाने में कितनी तकलीफ़ होती है, है ना? वो लोग कोई सख्त चीज़, कोई कड़क चीज़ नहीं खा सकते। हमें अपने अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें इतने अजीम और इतने नेमत वाली चीज़ों से नवाजा है। मैं सुबह उठकर हमेशा अपने दांत अच्छी तरह साफ़ करता हूँ। जब अल्लाह ताला ने हमें इतने अच्छे दांत दिए हैं तो हमें उसकी सफाई का पूरा ख्याल रखना चाहिए। आप सभी को दो मर्तबा ब्रश करना चाहिए, एक सुबह उठने के बाद और एक रात में सोने से पहले। पता है ना, आप चॉकलेट्स खाते हैं, दिन भर सब कुछ खाते हैं, इसलिए सोने के पहले भी आपको ब्रश करना चाहिए ताकि आपका दांत जो है वो ज़्यादा दिनों तक मजबूत रहें। अल्लाह ने मुझे दो हाथ दिए हैं। अल्लाह पाक ने कितने हाथ दिए हैं हमें? दो हाथ दिए हैं। मेरे हर हाथ में पांच उंगलियां हैं। कितनी उंगलियां हैं हमारे हाथों में? पांच उंगलियां हैं और हर उंगली के सिरे पर नाखून हैं। आप सभी अपने हाथों पर नज़र डालिए, आपकी उंगलियों के सिरे पर जहाँ पर आपकी उंगली ख़त्म हो रही है वहाँ पर आपको नाखून नज़र आएंगे। तो अल्लाह पाक ने हमें पांच उंगलियों पर पांच नाखून लगाए हैं। मैं हफ्ते में एक मर्तबा नाखून काटता हूँ और दिन में कई मर्तबा हाथ धोता हूँ। देखिए, अब बहुत सारे बच्चों को आदत रहती है कि थोड़े नाखून बढ़ गए तो उन्हें दांत से कतरना शुरू कर देते हैं। बहुत गंदी आदत है। जो बच्चे दांतों से नाखून कतरते हैं वो उनके पेट में बहुत ज़्यादा गंदगी हो जाती है और उनको उसकी वजह से पेट में बहुत दर्द होता है। तो आप सभी को इस बात का ख्याल रखना है कि अपने नाखूनों को कभी मुंह तक ना ले जाएं और दांतों से अपने नाखून ना कतरें। हफ्ते में एक मर्तबा आप नेल कटर से अपने नाखून काटिए और अपने हाथ दिन में बार बार धोना है आपको। अगर आप चाहते हैं कि हम तंदुरुस्त रहें, हम बीमारियों से दूर रहें, तो आपको क्या करना है? अपने हाथों को बार बार धोना है, है ना?
प्यारे बच्चों, आपने अभी सब कुछ देखा है कि कोरोना वायरस जैसी ख़तरनाक बीमारी चल रही है, सभी को पता है, स्कूलें बंद है, सारी पढ़ाई ऑनलाइन हो रही है। तो ये बीमारी जो हो रही है तो आप टीवी पर, मोबाइल पर हर जगह देख रहे हैं, बार बार बताया जा रहा है कि सफाई रखिए, अपने हाथों को बार बार साबुन से धोएं। बार बार धोने का मतलब ये है कि जरासीम से हमको पाक रहना है। जितने जरासीम हमारे बॉडी में जाएंगे उतने हम ज़्यादा इफ़ेक्टेड होंगे, उतने ज़्यादा हम बीमारी में मुब्तला होंगे। इसलिए आपको बार बार अपने हाथों को साबुन से धोना है और सफाई का पूरा पूरा ख्याल रखना है। मैं अपने हाथ से लिखता हूँ और दूसरे काम भी करता हूँ। अब हाथों से क्या काम कर सकते हैं हम? लिखने का काम कर सकते हैं और बहुत सारे काम हम हाथों से कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला ने हमें दो हाथ देकर हमें बहुत बड़ी नेमत दी है। ये मेरे दो पाँव हैं। जिस तरीके से हमारे दो हाथ हैं उसी तरीके से जब हम खड़े होते हैं तो हम अपने पैरों पर खड़े होते हैं। और हमारे पास कितने पैर हैं? दो पैर हैं। हर पाँव में छोटी बड़ी पांच उंगलियां हैं। अपने पैरों में भी उंगलियां हैं पांच। उनके सिरों पर भी नाखून हैं और उंगलियों के सिरों पर क्या है? नाखून हैं। मैं पाँव से चलता और दौड़ता हूँ, है ना। पैरों से चलने का काम, दौड़ने का काम, और आप फुटबॉल खेलते हैं पैरों से, है ना। ये सारे काम हम पैरों से करते हैं। मैं अपने पाँव साफ रखता हूँ। जाहिर सी बात है, जब अल्लाह ताला ने हमें इतनी अच्छी चीज़ दी है, इतनी बड़ी नेमत से हमको नवाजा है, तो हमें उसकी सफाई का भी पूरा ख्याल रखना चाहिए। इस तरह पूरे जिस्म की सफाई का ख्याल रखता हूँ और हमें भी अपनी जिस्म की सफाई का ख्याल रखना है। जितना साफ़ सुथरा हम रहेंगे उतने हम तंदुरुस्त रहेंगे, उतने हम बहुत फिट रहेंगे। अगर हम सफाई पर ध्यान देते हैं तो हम बहुत तंदुरुस्त रहेंगे। तो प्यारे बच्चों, आप सब सफाई का ख्याल रखेंगे और अपने बदन को और अल्लाह पाक की नेमत को और अल्लाह ताला ने जो हमारे जिस्म में हर उज़ू, हर आज़ा जो दिया है, उन सभी की हम सफाई का पूरा पूरा ख्याल रखेंगे इंशाअल्लाह। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।